हाई दोस्तों, welcome to the channel knowledge in general, मेरे ना मैं Amit Kashyap और आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस channel पे और दोस्तों आज के इस particular episode में हम यह check करेंगे कि green screen effect हम mobile से कर सकते हैं while using stream yard जी है दोस्तों अगर आपने stream yard के मेरे tutorials देखे होंगे तो आपको पता होगा कि green screen का use करके जो है background beautiful बना सकते हैं लेकिन यह चीज़ computer से तो हो सकता है क्या हम mobile से कर सकते हैं आज का जो video है वो experimental video इसी के उपर है तो हम check करेंगे इसमें सिर्फ एक ही चीज़ को हम change करेंगे जो कि mobile के अंदर हम करेंगे वाइल streaming from stream yard हम जो google chrome के अंदर option यूज़ करेंगे वो desktop application की यूज़ करेंगे वो क्या है वो अपनी mobile screen पर जाकर मैं आपको दिखाता हूँ तो दोस्तों before we go ahead अगर आप मेरे channel पर first time आया है तो दोस्तों channel को subscribe जूरू कर लीजेगा और साथ लेके bell icon को जूरू दबाइएगा ताकि आपको इस तरह की important videos की notification मिलती रहे so without wasting further more time let us move to the mobile screen so दोस्तों ये है हमारी mobile screen mobile screen पर आप देख रहे हैं यहाँ पर सबसे ओपर three dots आ रहे हैं उन three dots पर click कर लेते हैं stream yard के जाने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे यहाँ पर desktop side का option में आपको पतार था वो click कर लेंगे इसको click करने से क्या होगा अब हम जो भी चीज़ देखेंगे न वो desktop application की देखेंगे तो एक बारे के लिए करते हैं यहाँ पर enter broadcast studio पर click कर लेते हैं और यह दिखेगा यहाँ पर authenticate कर रहे हैं enter हो रहे हैं and here I am अब आप मुझे देख सकते हैं यहाँ पर अब next क्या कर लेते हैं हम यहाँ से स्क्रॉल करते हैं और enter broadcast पर click कर लेते हैं so we are in the broadcast now अब यह देखें यह आप broadcast में हैं हम क्या करते हैं यह पर इसको अपने आपको add to stream कर लेते हैं so now we are in the stream अब आप stream के अंदर मुझे देख सकते हैं अब यहाँ पर logo वगरा है चलो उसको भी रहने देते हैं अब क्या करता है कि हम यह जेखना चाते हैं कि mobile phone से हम green screen कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं so यह पीछे की अब green screen देखते हैं कि हम यहाँ पर mobile phone से हैं और क्या green screen काम करती है तो हम एक यहाँ पर जो है कोई photograph पोस्ट करते हैं so यह देखेगा mobile phone से पीछे की green screen जो है वो add हो चुकी है however phone में थोड़ी lagging आपको नज़र आ रही है क्योंकि मेरे बोलने में और उसमें थोड़ा सा फरक आ सकता है but अभी के लिए ऐसा इसको back कर लेते हैं so if you see दोस्तों अब मैं mobile phone पे हूँ और पीछी की green screen जो है यहाँ पर work कर रही है so दोस्तों यह जो experiment था वो simple सा यही experiment था हम यह देखना चाहते थे कि इसके अंदर यह वहला चीज हो सकता है कि नहीं हो सकता तो अगर आप mobile से भी green screen का use करना चाहें तो वह हो सकता है the only thing is कि आपको जैसा कि मैंने starting में बताया था उपर तीन dots पे click कर देने के बाद you have to select desktop application so that desktop application भी यह वह चीज हो पाएगा अगर आप mobile application में से करने लगेंगे तो यह option आईगी ही नहीं आईए वो भी check कर लेते हैं यहाँ पर फिर दुबारा से मैं तीन dots पे click करके इधर जो select कर लेता हूं desktop side को हटा देता हूं so अब हम mobile application के through इसमें stream कर रहे हैं आप फिर दुबारा से enter broadcast करते हैं यह दिखिएगा पीछे green screen नजर आ रही है अब एक काम करते हैं आप ए cam oblique mic पे enter broadcast studio कर लेते हैं पहले यह हम broadcast studio के अंदर आ गए यह हम mobile version से आया है अब अगर मैं यह आपको दिखा हूं camera पे click करके तो camera off and on का option है इसके इंदर camera edit करने का यह पीछे की green screen को हटाने का कोई भी option इसके इंदर नहीं है so this is very clear दोस्तों कि अगर आप यह वाला चीज green screen का effect जो है करना चाहते हैं stream yard से अपने mobile से तो वो आप सिरफ और सिरफ desktop application select करने के बाद ही कर सकते हैं यानि कि mobile से चीज पॉसिबल है लेकिन mobile version में पॉसिबल नहीं है आपको जो है desktop application का ही यूज करना पड़ेगा so दोस्तों this is all for this video अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like जरू कीजिएगा और चैनल को subscribe करना बिलकुल मत भूलेगा this is Amit Kashab signing off and thanks for watching this video दोस्तों